नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में Meenu 21। और चलिए करते हैं आज के दिन की शुरुआत। अभी सुबह सुबह मैं उठी हूँ, चाय और पानी हो गया, गर्म पानी जो सुबह पीते हैं। और अब चलिए पहले दिन की शुरुआत, आज क्यारी में पानी दे देती हूँ। कल शाम को भूल गई थी और अब तो गर्मियों का मौसम आ गया है, तो ऐसा होता है ना कि पानी अगर एक दिन भी ना दीजिए तो फूल और सब मुरझाने से हो गए हैं, क्योंकि सारे जो पौधे हैं सब ब्लूम कर रहे हैं, तो उनको पानी की ज़रूरत होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहले मैं पौधों को पानी दे देती हूँ। तो गाइज़ अब मैं आ गई क्यारी में, सोचा सुबह सुबह का टाइम है, पौधों को पानी दे दूँ। अभी ये देख रहे हैं ना, ये सारे गेंदे के फूल हैं और बाकी भी पौधे हैं, वो मैं उनमें पानी दे रही हूँ। और ये स्पॉटी इतना परेशान है क्योंकि सुबह ही बंदरों की टोली आ गई है, तो वो छत पे और आम के पेड़ पे कूद रहे हैं, तो ये परेशान हो रहा है कि कैसे उन लोगों को भगाऊं, आगे से पीछे, पीछे से आगे भाग रहा है। और इसको इतनी ज़्यादा मतलब चिढ़ होती है बंदरों से, और बंदर भी इतने शरारती होते हैं कि कूद के इसको मतलब टीज़ करते हैं और ये परेशान होता है। तो वैसे तो रोज़ मैं शाम को ही पानी डाल लेती हूँ, लेकिन कल मैं शाम को भूल गई थी, तो सुबह उठी तो देखी कि बहुत ज़्यादा मतलब मुरझाए मुरझाए से पौधे लग रहे थे, तो मैं बोली कि अभी ही डाल लेती हूँ। आज टाइम भी सुबह उठ गई थी जल्दी, तो काम कर लिया है और फिर बच्चों को भी पढ़ाना है, तो अभी तो बच्चे सो रहे हैं। हस्बैंड मेरे जल्दी ही आज चले गए, जल्दी काम था, तो मैं बोली कि बाहर निकली तो मैं बोली चलो पानी ही डाल लेते हैं। और ये भी एक बहुत बड़ा रूटीन वर्क होता है, जब हम पौधों से प्यार करते हैं ना तो फिर मतलब उनसे एक लगाव सा रहता है। अगर एक घास भी निकली है तो लगता है कि उसको हटाएं, उसको कैसे भी करें। तो ये पानी वानी डालने में मतलब बड़ा अच्छा लगता है। और जब पौधे खिलते हैं तो बहुत खुशी, एक बहुत अच्छी सी खुशी मिलती है। हमारे यहाँ बच्चों को भी इतना लगाव है कि बच्चे भी गमले में अपने अपने पौधे लगा रखे हैं, किसके कितने पौधे खिल में फूल खिल रहे हैं, कंपटीशन करते हैं, वो जीत जाएगा जिसके में ज़्यादा फूल खिलेंगे और जो ज़्यादा दिनों तक ब्लूम करेगा। और यहाँ श्रवण जग गए थे तो ये भी आ गए। मैंने बोला कि सुबह की जो धूप होती है ना वो ज़रूर बॉडी को में लगनी चाहिए, तो आ गए हैं श्रवण और बता रहे हैं कि बंदर आए हैं तो उस उनकी वजह से स्पॉटी भी परेशान है। और बंदर जब भी आते हैं ना, स्पॉटी उन लोगों को भगाने की कोशिश में लगा रहता है कि कैसे मैं भगाऊं। और हमारा जो घर है ना वो ईस्ट फेसिंग है, तो क्या होता है ना सुबह सुबह मतलब खिड़कियों में, बेडरूम में सारी धूप सुबह सुबह ही आ जाती है, तो बड़ा अच्छा सा लगता है। और सुबह की धूप तो सभी को लेनी चाहिए। और ये देखिए मैंने यहाँ डहेलिया लगाया है, थोड़ा लेट लगाया तो अभी इसमें फूल नहीं खिले हैं।
और अब धीरे धीरे खिलेंगे, एक महीने में तो सीज़न भी इनका चला ही जाएगा। अब पौधों को पानी देने के बाद चलेंगे, बच्चों का नाश्ता बना देते हैं, फिर उनको आज पढ़ाना भी है। तो अब ये आ गई मैं किचन में और अब उसकी भुजिया तैयार करी है और पराठे सेक लूँ, फिर बच्चों को नाश्ता करा के और फिर कल Exam है तो उसकी भी तैयारी प्रिपरेशन करानी है। सुबह का टाइम तो गाइस इतना जल्दी भागता है ना, जैसे लगते हैं उसके दो चार पैर हो गए हैं कि भागता ही रहता है। जल्दी जल्दी सारे काम निपटाने होते हैं, ऑफिस स्कूल सब तैयारी करनी होती है। तो कुछ भी एक्स्ट्रा काम अगर आप करने लगिए ना तो फिर बाकी काम भी लेट होने लगते हैं। तो यहाँ मैं बच्चों को जगा दी हूँ और बोली हूँ कि आप लोग फ्रेश होके आइए और पहले नाश्ता। सुबह सुबह बच्चे ठंडियों में नहीं नहाते हैं, जब धूप हो जाती है ना बारह बजे तक ही मैं बोलती हूँ नहाओ, नहीं तो फिर नहाने के बाद धूप में नहीं निकल पाते। आंगन में हमारे ना आम का पेड़ है तो धूप में मतलब धूप नहीं आ पाती है, धूप दोपहर के बारह बजे से ही आती है, तो फिर धूप नहीं सेकेंगे तो ज़ुकाम जैसा होने लगता है। और यहाँ ठंड भी काफ़ी पड़ती है। ये देखिए बाहर धूप में तो अच्छा लग रहा था अभी, जबकि बनारस साइड में क्या है कि अब दिन में तो कोई भी स्वेटर नहीं पहन रहा है। सबके लिए मैंने पराठा भुजिया बनाया है, लेकिन अपने लिए मैंने वो जो कल के फरे हैं वही फ्राई कर रही हूँ। मुझे <laughs> बताया था ना, मुझे बहुत पसंद है, तो उसको चटनी के संग मैं खाऊंगी। और बच्चे तो उतना ज़्यादा नहीं पसंद करते हैं, श्रवण को थोड़ा पसंद है लेकिन कान्हा कृष्णा तो नहीं खाते हैं ज़्यादा, तो उनके लिए पराठा भुजिया और हस्बैंड भी मेरे पराठा भुजिया ही एक दो फरे भी ले लेंगे, तो ये मैं बना रही हूँ। अब नाश्ता कराने के बाद बच्चों को बोली हूँ कि आज सारा प्रिपेयर कर लो, क्योंकि फिर टेस्ट भी ले लूँगी। फिर शाम को अगर देखिए ना कि प्रिपेयर है कि नहीं, तो फिर शाम के बाद ज़्यादा समय रहता नहीं, और अभी देख लूँगी तो फिर अब टाइम रहता है कि अगर नहीं याद है तो दोपहर में याद कर लेंगे। और अब तो हम मतलब त्योहारों की भी तैयारी हो रही है, सीज़न के जाने की भी तैयारी करनी है, मतलब सारी साफ़ सफाई, कपड़े रखने और गर्मियों के कपड़े निकालने, तो बहुत ज़्यादा आजकल का मौसम हेक्टिक हो जाता है। और आजकल के मौसम में पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा आलस भी आता है, लगता है सोते ही रहें, लेकिन सोने को तो रात में ही मिलता है, एक बार उठ जाइए तो। तो मैं बच्चों को खुद ही गाइस पढ़ाती हूँ, इसलिए थोड़ा बच्चों पे भी ध्यान देना पड़ता है और उनको भी अलग से समय देना पड़ता है।
क्योंकि फिर बच्चों को देखना तो पड़ेगा ही अगर ट्यूशन नहीं लगा है। तो यहाँ मैं बोली कि कृष्णा सबसे छोटे हैं तो सबसे पहले इनको देख लूँ। और कंप्यूटर सब्जेक्ट का इनका Exam है और कंप्यूटर में जो टर्म्स होते हैं ना वो बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, मतलब उनको आप लर्न ही करके ही लिख सकते हो। अगर आप ऐसे इजी लैंग्वेज में जैसे इंग्लिश, ईवीएस ये सब है कि आप अपने हिसाब से आप रोज़ के टर्म्स ये मतलब जो उनमें वर्ड्स यूज़ होते हैं रोज़ के दिनचर्या में हम लोग यूज़ करते हैं तो वो जल्दी याद हो जाते हैं। लेकिन कंप्यूटर के जो वर्ड्स होते हैं ना छोटे बच्चों को बहुत हार्ड पड़ते हैं और लंबे लंबे भी होते हैं। तो मैं बोली पहले कृष्णा को ही पढ़ा लेते हैं, फिर कान्हा और श्रवण तो खुद से भी कर लेते हैं। बस श्रवण को तो बस एक बार देखना होता है कि हाँ प्रिपेयर है कि नहीं, और कान्हा का भी एक बार देख लेंगे, वैसे वो लोग खुद से ही कर लेते हैं। बस एक बार पूछना पड़ता है कि हाँ सब कुछ सिलेबस मतलब कंप्लीट किए हैं कि नहीं, कहीं कुछ भूले तो नहीं हैं। और मेरी आदत है ना, हम लोग भी छोटे थे तो पापा हमारे जब पढ़ाते थे तो मतलब वो सिलेबस में है तो बस ये नहीं कि बस कॉपी से ही पढ़ा दिया जो लिखवाया गया है, बुक के पीछे का एक एक चीज़ मतलब थॉरली सब लर्न कराते थे और बोलते थे सब कुछ प्रिपेयर करो, अगर मैम पूछ ली तो क्या करोगे। तो हम लोगों की वैसी आदत है। और मुझे भी जब तक मतलब सारी बुक से भी पूरी चीज़ें नहीं मैं बोलती हूँ प्रिपेयर हुआ है, मैं नहीं मानती कि प्रिपेयर्ड है। और इसका मतलब भी यही है गाइस कि मतलब आपको अपने कोर्स का सब कुछ नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आगे जाके उसको आपको दोबारा ना पढ़ना पड़े और रिकॉल एक बार करो तो आपको समझ में आ जाए। और कई बार तो ऐसा होता है ना, इंग्लिश में श्रवण के हम देखते हैं, जैसे फिफ्थ स्टैंडर्ड में है वो, तो सेकंड थर्ड की जो भी चीज़ें हैं ग्रामर में वो वो उस बुक्स में बस वो रेफ़र कर दिए हैं कि आप लोग पढ़ चुके हो ये चीज़, तो उसको फिर से रिपीट नहीं करते हैं। तो अगर हम अच्छे से थॉरली पढ़े नहीं हैं तो हमारे लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है समझना। और ये हैबिट भी बच्चों की बनी रहती है छोटे से ही कि हमें थॉरली पढ़ना है, तो सही रहता है उनके लिए भी एक थॉरो स्टडी की आदत रहती है। ये नहीं कि बस कॉपी में मैम ने जितना लिखाया है उतना ही बस हमें पढ़ना है। और कृष्णा तो बस मस्ती के मूड में, मम्मा मेरा रिकॉर्ड कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं। और ये क्वेश्चन मैम रिवीजन का दी हैं, तो मैं बोली क्वेश्चन देखो इसके आंसर्स कहाँ से हैं, तो मैं बोली यहाँ बुक से देख के लर्न कर लो और फिर लिखना। तो वही वो कर रहे हैं, लिख रहे हैं।
और ऐसे ही गाइस मेरा पूरा दिन निकल जाता है, खाना वाना बनाइए, फिर बच्चों को देखिए और इसी तरह हम बच्चों को टाइम भी दे पाते हैं। और बच्चों को जब हम खुद पढ़ाते हैं ना तो मतलब एक कनेक्शन सा रहता है। और हमें भी जब हम मीटिंग में भी जाते हैं तो ऐसे मतलब पीटीएम में जब जाते हैं तो हमें अपने बच्चे का सब चीज़ गलतियाँ और कमज़ोरियाँ सब पता रहती हैं। फिर मैं बोली श्रवण को और कान्हा को भी कि आप लोग भी यहीं आके पढ़ो और अब मैं चल रही हूँ नाश्ता बना बना के ले आती हूँ, क्योंकि फिर नाश्ते का भी टाइम हो जा रहा है तो फिर लेट हो जाएगा। और कृष्णा को ना बहुत खांसी आ रही है तो उसको दवा भी देनी है। तो मैं बोली एक ही जगह सब लोग लर्न करो और रिवाइज़ करो अगर प्रिपेयर हो गया है। तो सारे बच्चे तीनों लोग यहीं आके पढ़ रहे थे, लेकिन तीनों को जब साथ बिठाइए ना तो आके देखना भी पड़ता है, नहीं तो ये लोग फिर क्या करते हैं ना, कान्हा कुछ कर देंगे, कुछ परेशान कर देंगे, जिसका हो गया है तो वो कुछ भी मतलब मजाक करने लगेंगे, कुछ जोक करने लगेंगे, तो उससे सबका सबको डिस्टर्ब होने लगता है। और श्रवण को बिल्कुल भी नहीं पसंद है, वो बहुत ही सिंसियर बच्चा है, उसको नहीं पसंद है कि कोई भी अगर पढ़ाई कर रहा है तो बीच में डिस्टर्ब करे, वो बहुत जल्दी चिढ़ जाता है। लेकिन टचवुड इस मामले में मैं लकी हूँ कि बच्चे हम मेरे तीनों सिंसियर हैं। अगर मैं कभी बीमार भी पड़ जाऊँ तो मतलब उन लोगों को बहुत एक लगाव सा रहता है, मम्मा क्या हो गया, आप दवा ले लीजिए। और मुझे लगता है ना कि लड़के थोड़े सिंसियर होते भी हैं और उनको माँ से ज़्यादा लगाव होता भी है। दिन भर तो हम साथ ही में हम चारों रहते हैं, ये तो ऑफिस चले जाते हैं, तो कोई भी प्रॉब्लम है अगर इनको कुछ चाहिए भी तो पापा तो इनके एक बार में डिमांड पूरी करने वाले हैं, लेकिन फिर भी मेरे थ्रू अपना मैसेज पहुंचाते हैं पापा तक कि मुझे ये <laughs> चाहिए, ये नहीं चाहिए। तो और अगर नहीं भी मन है, पापा कुछ बोल रहे हैं और उनको ना भी बोलना है तो ये नहीं कि स्ट्रेट फॉरवर्ड ना बोल देंगे, वो मेरे थ्रू ही कि मम्मा आप कन्विंस कर लीजिए। तो ये सब हमको लगता है कि बच्चों में संस्कार हमें शुरू से डालने चाहिए और जब तो अच्छा भी रहता है बच्चा। अब चलिए दोस्तों फिर किचन की ओर बढ़ते हैं। ये काफ़ी दिनों से मलाई इकट्ठी हो रखी थी तो मैं सोच रही हूँ कि इसको घी निकाल दूँ, क्योंकि फिर वो बर्तन जो है ना मैं काफ़ी बड़ा नहीं रखती हूँ, छोटा ही रखती हूँ, तो वो ऊपर आने लगता है। तो ये देखिए ठंडियों में थोड़ी मुश्किल तो होती है, लेकिन मैं बहुत ईजिली निकाल लेती हूँ फ्रिज से निकाल के। और जब भी आप मलाई इकट्ठी कर रहे हैं ना तो हर बार थोड़ा थोड़ा जो दही है ना, दही का उसको हम लोग जोरन बोलते हैं, दही डालते रहिए तो बहुत ईजिली निकल जाता है। और जब आपकी मलाई इकट्ठा हो गई है तो आप उसको निकाल लीजिए।
और मतलब उसको थोड़ा सा ये मेरा तो जो चर्नर है मतलब मथनी जो है मेरी स्टील की ही थी तो उसका एक तार निकल गया है। तो ये जो मेरा मैशर, पोटैटो मैशर होता है ना, मैं उसी से ऐसे ऐसे घुमा देती हूँ तो निकल जाता है। और हल्का गुनगुना पानी डाल दीजिए। तो ये देखिए गाइस मेरा मक्खन अलग हो गया है पानी से और फिर ऐसे हम निकाल लेंगे तो आराम से निकल जाता है। गर्मियों में तो खैर दिक्कत नहीं होती है, ठंडा पानी डाल दीजिए जो फ्रिज का रखा हुआ और थोड़ा आइस, तो आराम से निकल जाता है। ठंडियों में नहीं, गर्मियों में आइस वाला पानी डालने से, और ठंडियों में तो गुनगुना पानी हमें डालना होता है। गुनगुना पानी डालेंगे तो मक्खन अलग हो जाता है। ये देखिए हमारा मक्खन अलग हो गया। और वो मट्ठा जो है ना वो किट्टू स्पॉटी को बहुत पसंद है, तो किट्टू स्पॉटी को मैं दे देती हूँ। और अगर आपके पास पेट नहीं है तो आप उसका चीला वगैरह भी बना सकती हैं। और ये देखिए मैंने कढ़ाई पे चला दिया है और उसको कंटिन्यूअसली उसको चलाना होता है, नहीं लग जाता है स्टार्टिंग में तो नहीं, लेकिन एंड में जब पूरा मतलब थोड़ा देर हो जाता है, घी ऊपर आने लगता है तो करना पड़ता है। ये देखिए हमारा घी हो गया है, बस इसको छान के स्टोर कर लीजिए।
तो गाइस आज के vlog में इतना ही। मिलते हैं कल फिर एक नए इंटरेस्टिंग vlog के साथ। आशा करती हूँ आपको आज का vlog अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel. और हाँ, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के संग शेयर करना मत भूलिएगा। और thank you for watching, bye.